दिल्ली में मुक्य मंद्री अद्विंद के जिवाल के आवास के बाहर महिलाओं का जोड़दार पदर्शन मालिवाल से बदसलुकी मामले को लेकर जताया विरोध मारिवाल से बदसरुकी के मामले को लेकर महिलाओं का फूटा गुच्सा चूडिया लेकर पहुंची बीजेपी महिला कारे करता स्वाती मारिवाल से बदसरुकी मामले में घटना का टाइम लाइन बना रही है पुलिस सापको बता दे सीसी टीवी खंगालने की तैयारी में भी है पुलिस स्वाती मारिवाल मामले में पुलिस का अक्शन तेज फायार दर्ज होने के बाद विभाव कुमार के तलाश में जुटे पुलिस दले पुलिस के पांस टीम चानबीन में जुटी स्वाथी मालिवाल के साथ हुई बचसलू की मामले में वभव के खिलाफ कई धाराओं में दर्ज हुआ मुगर्दमा दिल्ली पुलिस ने स्वाथी मालिवाल से चार घंडे पूश्टाच के बाद वभव के खिलाफ दर्ज किया केस विभाव कुमार के तलाच में जोटे पुलिस विभाव के अमरिस सर में होनी क्या शंका पुलिस ने कलप घर पर मौजूद लोगों से विभाव की जानकारी ले थी विभाव कुमार की आज NCW में पेशी NCW ने आज पूछताच के लिए तलब किया है स्वाती मालिवाल मामले में भेजा गया था सम्मन विभाव कुमार को विभाव के खरापे फायार के बाद पुलिस ने स्वाती मालिवाल का मेडिकल कराया आधी रात में स्वाती मालिवाल का मेडिकल एम्स अस्पताल में कराया गया किसी भी वक्त विभाव कुमार की हो सकती है के रफ्तारी हामादी पाड़ी की सांसर्थ स्वाती मालिवाल ने दिली पुलिस को लेके शिकायत दी पुलिस सूत्रों के मताबिक स्वाती ने अपनी शिकायत में बताया कि विभाव ने उसे थपड मारा लातों से मारा और पेट में भी मारा इतना ही नहीं बॉडी पर हमला भी किया मरते आगे ग्री मंत्री आमिज उशा ने जीत का दावा क्या कहा अच्छे काम के लिए चाहिए 400 पार सीट हमारे साथ जनता का शिरबाद है सबसे पहले बात स्वाती मालिवाल मामले में बड़े अपडेट की स्वाती मालिवाल मामले में बड़ा अपडेट ये है कि स्वाती मालिवाल के चेरे पर कई गंबीर चोटे आए अंदरूनी चोटे आई है और तीन गंटे तक कल उनका मेडिकल चेक अप हुआ है तो देखें स्वाती मालिवाल से मारपीट का मामला स्वाती के चेरे पर अंद्रुनी चोटे आई है तीन घंटे तक मेडिकल टेस्ट हुआ है उनका एक्सरे और सिटे स्कैन भी किया गया है स्वाती के मेडिकल रिपोर्ट आज आएगी तब साफ साफ पता चलेगा कि आखिर कहां कैसे चोटे स्वाती मालिवाल को लगी है लेकिन कल देरात स्वातिमालिवाल का मेडिकल टेस्ट हुआ, तीन घंटे तक एक्सरे हुआ सिटी स्कैन और आज रिपोर्ट आने वाली है विभव कुमार को कहा चिपाया गया है, विभव कुमार पर कारवाई क्यों नहीं हुई, और सबसे बड़ा सवाल ये उठाय जा रहा है कि महिला सांसत को मुख्यमंत्री आवास में कैसे पीट दिया गया, मुख्यमंत्री क्या कर रहे थे, इन तमाम सवालों के बीच, बीजप का चिपा दिया गया, मुख्यमंत्री क्या करे तो अब विभव कुमार को का चिपा दिया गया है, आज बिलकुल आसुबा ही कुछ मैलाएं यहां पर इखटी हो जाती हैं और लगातार अर्विन केजिवाल के खिलाब और नारेबाजी करती है, जितने भी मैला यहां पर अर्विन केजिवाल बचा रहे हैं अपने राजनेतिक इवर्ड में वो विबव कुमार को अपने साथ लेकर गया और कल सभी ने देखा कि लक्लव में विबव अर्विन केजिवाल के साथ मौझूत है उसी का विरोध ये महिलाएं कर रही है और आप देखेंगे कि पुलिस न इलावा क्राइम ब्रांच भी इसमें इन्वालव है जो की लोकल पुलिस को एसिस्ट कर रही है कल देर रात विबव कुमार का जो घर है सेविल आई इसमें वहापर दिली पुलिस पहुची थी लेकिन विबव कुमार वहापर नहीं मिले जानकारी ये भी मिल रही है कि स्वातिमालिवाल के चैरे पर अंदरूनी चोड थी और यही कारण था कि एम्स्रामा सेंटर में तक्रीबन तीन गंटे तक स्वातिमालिवाल का मेडिकल टेस्स कराए गया उस मेडिकल टेस्स की रिपोर्ट भी आज आ जाएगी जो की दिल्ली पुलिस को सौप दी जाएगी तो तमाम ऐसे पहलू है जिसको लेकर बिल्कुल बिल्कुल जतिन और कहीं न कहीं मुश्किलें बढ़ गई है तो बड़ी कबर ब्यार किरा जानी पटना से पटना में भीड ने एक स्कूल को जला दिया जिसके बाद लोगों में भारी नाराजगी देखी गई लोगों ने विरोध प्रदर्शन किया और उसके बाद स्कूल को जला दिया तस्वीरें आपको दिखा रहे है देखे ये प्रदर्शन हुआ सडख पर भी विरोध विरोध प्रदर्शन किया गया है उसकी तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं बच्चे का शव मिला उसके बाद दीड का उगर प्रदर्शन देखने को मिला है सलक पर भी विरोध प्रदर्शन मिला है और कैसे जिलाया गया है वो तस्वीरे भी हम आपको दिखा रहे हैं